जै गुरु जी टू एवरीबडी जो भी एक सच्छंग सुन रहे है ते जिनने भी संगत है गी है जै गुरु जी टू एवरीबडी एंड मेरा कोटी-कोटी प्रनाम सब लोगों को मैं अपने बारे अपने परिवार के बारे और गुरु जी के साथ जो अपना रिष्टा है जा अपना जो प्यार है जा वो जो हमारे अंदर एक छाफ छोड़ चुके हैं उसके बारे में मैं कुछ आपको बताना चाहूँगा मैं बहुत छोटा सा था जब गुरु जी जलंदर में थे मेरे नान के जो मेरा मटरनल हाउस है वो जलंदर में है और मेरे नाना जी उस टाइम के बहुत एक इंपॉर्टन्ट परसनालिटी एक एहम लीडर थे एक एहम पॉलिटीशन उनका नाम सदार अम्राउ सिंग था वो आज हमारे साथ नहीं है और उनके थ्रू थ्रू माइ नाना जी और माइ नानी जी और मामा जी और मादर मैं मिला इनको छोटे होते थे सबने कहना गुरू जी के बास जाना है हम उस टाइम के अब साथ आट साल के होंगे तो हम गुरू जी के मंदर जाते थे वहां ना जैसी अंदर जाना कोई मतलब के एक अजीब मतलब जीब कहने के मतलब इंटरस्टिंग कहलो जा एक फोरिया कहलो जा ऐसी एसेंस आती थी कि मतलब के विच्छ वेरी नाइस सो हम वहां बैठते थे देखते थे कि क्या कुछ हो रहा है एंड डूरिंग डाट टाइम गुरू जी ने सब को पानी देना उनके माला थी अपने गले में जो उनसे ब्लेस करते थे जो रुदराक्ष की माला उनके पास होती थी उससे सब को ब्लेस करते थे और पानी वो पलते थे जब वो पानी हम पीते थे तहना तो पानी ऐसे लगता था वाकी अमरित हमने पीलिया और जो बिलकुल अमरित ही था और we would always feel very good, in fact वहाँ हम काफी relaxed रहते थे राम से बाते करते रहते थे लोग आते थे, सब जगें की बाते करते थे, अपनी personal lives professional lives but at that time हमें इन जी जो से कोई इतना वो था भी नहीं कि क्या है क्या नहीं है, क्या चल रहा है so हम बड़े मस किसंद के थे, छोटे थे बच्चे थे, तो जाज़ा तर बच्चे ऐसी होते है and over a period of time ऐसे, जब भी हमने जाना तो जलंतर जाते थे गुरुजी के दर्षन करने ही करने और दर्षन करके हम फिर आते थे फिर, after some time गुरुजी यहां से चंदिगर्ड चलेगे तो दूरिंग बड़ पीरिएड वैनी ही वेंट टू चंदिगर्ड देर वस small मतलब के आप कह सकते हो के हाला के हम चंदिगर्ड में ही रहते थे तो हमारा एक बीच में एक कट अप पॉइंट हो गया के बिग रिमरी रीजन बिग विच इस वरी क्लेर दा मैं फादर इस अदिवेंट परसंट यह दिद नो रिलाइज दिपावर्स अदिवेंट प्रेसंट अव्टी इन हम उनको मौका इनी मिला तो तो तिल डेट और वाटेवर इनीड इस प्रेसंट और उनको एक ही था के गुरू गराण साहब है और अधा इस अबॉट इट और उन्होंने एक बारी मनला के सोचा भी नहीं के मैं गुरू जी के दाश्चिन करूं जा कोशिब ये गुरू के ओपर भी था कि किसको बलाना है नहीं बलाना है पर उन्होंने सारी फैमली को हमें बलाया हुआ क्या है आठ साल के बाद मैं अफटर डाट टन्यॉर मैं यहां से अपनी एजूकेशन करके आई वस दून मैं एंबी ए इन डेली तो मैं डेली में चड़ा था अकेला रहता था तो जैसे सब चड़ों का महौल होता है इस्पेशली गाइज तो फी उस्टू इंजॉई अशल्फ ठीक है हमने कोई किसे तरीके की मतलब के कसर नहीं छोड़ी हाँ पढ़ाई कम करते थे इंजॉईमेंट जादा पर रिजल्ट फिर भी आ जाता था अच्छा तो हुआ क्या उस दौरान मैं मैं पैरेंट्स वर इन चंदिगर्ड और इन डेली तो उस ताइम पर गुरुजी दिली शिफ्ट कर चुके थे तो जब वो शिफ्ट कर गे थे तो एक बरी वी आटू शिफ्ट फ्रॉम वसंत कुंज टू दौरका तो दौरका का जो घर था वो तियार करवाना था जो फ्लाट था तो उस दरान मेरे मदर मेरे साथ वहाँ दिली रहने आगी तो जिस ताएं वो दिली रहने आएं वो कहते हैं उन्होंने कहा कि मैं अब गुरुजी के दर्शन करने जाया करूंगी अपना यहां एमजी रोड के उपर एमजी रोड में यह अपना मंदर था तो वहाँ वो जाते थे तो उनको गुरुजी ने एक दिन कहा कि तू ना अपने मुंडे नू ले गया एमपायर स्टेट एमजी रोड पर कहते तुम दू अपने मुंडे नू ले गया तेरा मुंडा ना ठीक नहीं हैगा एवरीबडी नोस गुरुजी पंजाबी जी काल करते सीगे तो मम पोल मी के यार बेटा तू ना गुरुजी बला रहे सीगे तुसी आना जुरूर है ते मैं क्या ठीक है मम ते मैं गुरुजी ते कहन ते चले गया मैं मौम दे कहन ते I was there at गुरुजी's as usual empire state गया पहली बात तो सबसे बड़ी बात यह होती है कि लोगों को opportunity नहीं मिलती कि गुरुजी के दर्शिन करने को कही लोग कहां कहां से आते हैं पर उनको अफसर ही नहीं मलता के बेशक वो empire state दर्वाजे पर खड़े हैं पर उनको they are not allowed to come inside because hukam नहीं होता और we are very blessed that Guruji has called us himself तो Guruji नहीं बलाया मेनु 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 मेन जादा गाल करदा नहीं सी गया तो मेनु कहन दे तूना आवदा टेस्ट करागे लागया मैं आगले दिन मैं गया मैं टेस्ट कराने गया तो मैं टेस्ट करा के जद आया मैं आप हरान सी गया और जो liver function test होते हैं जो enzymes होते हैं दे वो beyond normal मतलब के SGPT, SGOT जो 35-40 के अंदर होने जी हैं तो दे वो 400, 500, 457, 532, something like that which is beyond मतलब that means you go into a bad phase into the liver and you continue to do that you go into a state of cirrhosis or whatever ते मैं हरान हो गया चलो हुन खांदे पींदे शीगे मजब पींदे, we were regular drinkers so what happened was Guru Ji ने क्या के तू ना मेरको रोज इत्थे आना मेरको लंगर करके याना इत्थे 10-15 दिव ते he gave, he asked my mother to get तामबेजी अपना गडवी ते get the गडवी and he will bless it and I had to put water in it, पानी पा के रखना है उसको और सुबह उसको पीना है और रात को जब भी Guru Ji के जो दिन थे वहाँ आना है और रात को लंगर चक के जाना है तो we used to go, I mean I used to go there everyday and regularly as told by Guru Ji मैं पाली याल्थ you know like I will come to that again is his essence and aura I mean when you look at him you can't I mean straight away look at him it is his aura is so strong so whenever he is saying something you just look down and you immediately agree के जो एक है ठीक है जी गुरी जिदा भी है उन्ना ने एक क्या के मैं इतनी रूटीन च जिदा भी आंदा गया रोल लंगर कीता इथे सत्संग सुनया पाठ सुनया ते फिर मम ने अपनी कार ची जाना सी मैं अपनी कार ची जाना सी जा ते यु और लूब ने जी भी जाıld वीवटी जा भी जा गैट ही जा ठाट चे लीए in my urine in my bladder I mean it was beyond I mean it would be like as if the entire some water is broken down and I mean there is so much urine that is coming out and it wouldn't stop so what I would feel is I don't know probably it's Guruji is washing the system out of me or whatever the map I started I mean I would do that every day and then as usual my mother would go in a different car and I would go in a different car so I would go again I would go 4-5 I would go again drink okay and I would go but I would go drink not that Guruji I didn't drink I didn't drink I didn't drink I was drinking I was drinking so Guruji also was going okay okay and i was going 15 days after Guruji հे मेरे पैठTO हात बारे रहे जावी तरा कलयान कीता जा टेस्ट कराई अगरा ठीक है Guruji मैं अगले दिन गया टेस्ट कराया तिस सारा कुछ नॉर्मल एविछिंग ओके मैं दा हरान हो गया मैं दा कुछ हाथ दिकर मैं भी जनी देर दिकर तानू कुछ हुंदा नहीं है जा ताड़ी ते कुछ डिपती नहीं है you don't realize that and this happened and I felt it was a miracle that how can it just happen over a period of 10 days or something जलो खेर अप आउते गुरुजी दे बेना रेगलरली जान लागे रेगलरली ओते बेना but when we would see I mean I would sit at the back Empire States Empire States पिछे बेटना लेट साइट ते कॉर्नर I mean when you come down the stairs ना स्टेर्स दो थले उतर दे लेट साइट ते ओते बेना हो थे मैं इनी दूर बेठा हूंदा सी का ते गुरुजी नुजे मैं कोशिच करदा सी ना के मैं अख चाक के देखला मेर तो देख्या नी जानदा सी मेरा सिर इना वाइबरेट करदा सी का के मैं I mean इट यू तो वाइबरेट सो मच that it was very difficult to even look him at the eyes that was his blessings or that was his aura and that was his love and कदी सान हो अगे कुछ बोलन दी लोरी नी पही मैं कदी कुछ बोले ही नी गुरुजी नु sometimes since he's not here now I feel I should have asked him something but I don't know whether I should have I don't know we never thought he's I mean gonna be here or not but I understand he's there with us right now also because he's God but ओ तो जड़ा गाल करके लोगी गाल करसा दे सीगे न ओ जड़ी कमी है न ओ थोड़ी जी मसूस हूं दी है it's a little different but that's okay but miracles are still happening and his aura his love is still giving a lot of people their hope and their happiness and जड़ो भी आप आप एथे बैठे हुने है न मनला के ओ चीज एहल अगदी है के he is still with us every time एक दिन गुरुजी ने मैं दिस संगत sorry दिस संग it's in the book of light of divinity I am blessed to have my satsang in the life of divinity page number 266 under the name of alcoholism spirited away so I am blessed to have my name in his book I would like to share the same thing also के ओ चीज किता है ओ दा incident भी किता हुए मैं नू गुरुजी कहें दे एक दिन जो तू न मैं अपने बारे लेक्के लेगया ही जो मैं ते रखके लेहन कीता है मैं थीक है जी गुरुजी the next day I sat on the I mean computer I titled properly बदिया सारा कोई लेक्के मैं कोई कासा नहीं छड़ी मेरी grammar भी वदिया सब कोई वदिया मैं गया गुरुजी वदिया लगूगा पढ़के स्वाल आजू कि बदको चंगी तना लिख्या है मुंडे ने अब बट बेनाई गिवेम गिन फोल्डे अजुटरररु द कर सेख्या है the paper the printout I gave him a folded paper he just touched the paper he just touched it and his head फेर तो लेक्के लिया मैं क्या है यार मैं हयरान हो गया मैं क्या फेर तो की लेक्के लिया हुए वोई तो समझ में नहीं आई और मैं गया जो हुआ था सारा को तो मैंने लिख दिया अब और क्या लिखना है फिर मैं एक दन बैठा मैं उसी पर next day I sat down मैं फिर बैठ गया मैं गया मैं मिस की गिता है फिर then I realized that he wanted my grandmothers my maternal grandmother my nani satsang also to come out through me this is when you know I was pretty small at that point I was about 9-10 years old and my mother my mammaji everybody we were there in Jalangar and my grandmother my nani she was in a very bad state her urine was not passing her stomach was bloated and the doctors had said sorry there's nothing we can do about it I don't think so she has any much time left when we when we doctor manna garden to rabbi and the rabda asra land लिय अपा गुरुजी को पाहुच गे। तई वी रात होगी थी और मिडनाइट वी दे वोकप गुरुजी एंड गुर जी रिक्वेश्ट के थी कि गुरू जी तुसी आओ कि मेरे ममा बहुत बमार है मैं मदर सेद, मैं मा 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 जी सेद ते व बचंगे नहीं ते गुरू जी पहला जाने कि खोड कोई डाक्टर नों दिखा लो मैं थोड ना कोई डाक्टर रहे गा ते गुर्जी यहीं कर दे उन्दी है फिर हो केंदे कि कोई गाल नहीं तुसी ही सब कुछ हो तुसी ही सब कुछ करना है तो फिर गुर्जी केंदे यहां करो मेनूना पांदे पत्ते लेके देओ पांदे पत्ते कितो लेके देगे फिर मेरे मामा जी ते फ्रेंड्स केंदे कि ओ उत्ते रेलवे स्टेशन आना उत्ते पनवारी बेंदा है ओ तो जागे पांदे पत्ते लेके आई गुर्जी ने ओ पांदे पत्ते आना से पाठ किता पाठ किता ते पाठ करके केंटे बाद उननों क्या के तुसी आ जो पांदे पत्ते आना उनना दी छाती ते रख देओ तो वो लेगे और वो पांदे पत्ते छाती पर रख दिये और विटिन मैटर आफ टू मिनिट्स उनका यूरन निकलने लग गया उनका यूरन निकलने लग गया और दॉक्तर्स वर अमेज्ड के दिस इस अ मिरकल एंड देन दे तुक हर तु डीमसी लुद्याना फर हाट बाइपास ते जो दो ओ लुद्याना डीमसी लेगे जारे शी गया ना उनका ने फिर मामाई ने गाल किती के गुरू जी उनका उत्थे लागे चलें हैं बाइपास है गी है क्या ने कोई गाल ने फिकरना कर तेरा गुरू आओ गुगा ते ओ थे डीमसी लुद्याना शी गे डीमसी लुद्याना शी गे डॉक्तर इडॉपरेटर अपरेटेड हर अड़ पालस वरी लोग और युद्याना शीफ़र अड़ गुद्याना शीफ़रेटर अपरेटर अचले अचले उनकी विस्ट पकड़ी विस्ट पकड़ के केंदे कोई ना हून तू थीक हो याना है and after that I think she must have lived about another 40 years or something like that after that and Ojiji Guruji wanted me to write in the in my satsang and when I wrote that के मैं उन्हानू ठीक कीता Guruji ने ठीक कीता है and when I wrote it again and when I presented the folded envelope fold किया हुआ paper मैंने Guruji को पगड़ा उन्होंने सिर्फ टच किया उसको और का हाँ हून लेक्के लेगे हैं हून लेक्के लेगे हैं तु मैं आप मैं आप मैं ओधी मथा टेक्या मैं के गुरुजी ताड़ी ऐसाग को देता and it is because of your blessings that everything is there I'll share another incident it's my mother's incident shortly after my marriage year after my marriage my mother was you know she was told that she had Hodgkin's lymphoma type of cancer so the diagnosis when it came we rushed left, right, center to all places wherever possible we could go फिर गुरुजी दी मैर लिप्ती के ओ कैंदे कोई ना ठीक हो जूँगी फिर टीट्मेंट करते रहे टीट्मेंट की ता ते आफ्टर सम ताइम ना इन this is before गुरुजी ने जो छोला छट्या सी का हो तो बात दी कहला है ते अफ्र वोर यह से थी कि अच्णर आप टीक हो जूँगी अच्छी ने ने च्च्छी विरूजी डाश्य आपट जीट्मी when we did a PET scan and that again showed the cancer things I mean in our body the lymph nodes were all swollen up in our body and okay and they fear oh he issue lag रहे है ते मं कबर आगे after they ko जडे जस बंदे ने अलड़ी एक चीमो सेशन दे थूगे हो जड़े है तो जड़े जड़े इस वेरी दिफ़कल पर अपसन to go through the same stages again and she just prayed के ओना हुवे then what happened was she had to take a biopsy doctors told her के biopsy लेनी है ते biopsy लिती बायाप्सी जड़े टेस्ट कराया थे biopsy दे वेचो कहें दे most probably it is the same thing but we have to send it further for checking जड़ो बायापसी लिती आता हो तो अगले देन बड़े मंदर चलेगे ओठे बड़े मंदर जागे मंने रिक्वेस्ट किती अर्दास किती सारे परिवार ने अर्दास किती गुर्जी नूं के ताड़े अपने बच्चे है गेयां ते अपने बच्चे दा त्यान रखो ते मेरी मज़र है इनूं प्लीज लेट लेट नोट गो थ्रू अल दाट पैन अगेन ते मम उथेश ये ते कहन दे मैं इक थे रहना है गुरुजी भी ब्लेसिंग्स लेनी है ते फिर भी मैं जाना है इनूर अपने दे ब्लेट अपने अपने एगेन डूं अधर अगेरे अब चसचित निए दो गोरुजी एख प्लेस्ट अधर गोरुजी एख धने प्लेस एख टो रहर भी डूटरू पांगे मैं तो ऑ्कांड़ुजी नर्डूलों ये ये एख ये जह गे दे लिंफनोंट स्वोलन आप सी गए they are not there they couldn't believe it okay this is not possible and then they asked for another PET scan and then we did another PET scan and then it was all clear so Guruji मरलब पे इनी रहमत इनी किर्पा इनी मेर अपा जिनना भी कहिये उनना ही काटा है मरलब के साड़े हर एक मरलब के life दे विच हर एक instance रहगा जे दे विच उनना दी मेर रेम टे किर्पा आँ दी है इस करके if things don't happen for you that means they are not meant for you and Guruji says that is not right that is why Guruji says it's not right for you that's why it's not happening तो जे ओ होगा होगा हाँ उन्हों ताइम जरूर लग सगता है पर जे ताइम लगूगा हो जूगा वो कैंदे तडे जडे मारे कार्मा आदे ता माय आदे कि ये पर संट माय काट ते है 10% ताड़े रहेगे है ओ जड़े 10% हुंदे ना हो साड़े लिए इनने लंबे हुंदे है that yes they are decades for us but imagine उनने तर 90% कटते so we are very thankful के अपा एस जिदगी वेच पावे नहीं संगत वलो जब पराणी संगत वलो किसी भी तरह जुड़े है गुरुजी दी चन्नाज उनना दी शरंच ते उनना दा बहुत शुकर गुजार है ते तन्वादगार्दी है के उनना ने सानू आप दे अतर चातर चायच ते आप दे आप दे बदलत परिवार अपने बच्चे आँ मंगू अपने अकनाल लेता है एंड एं तब फोर भी बहुत चीजा है गी है फोर भी बहुत सत्संग है गी है बट माई रिक्वेस्ट इस गुरुजी हमेशा केंदे सिके चंगा करो ते चंगा होगा ते मैं इसनाल मैं रिक्वेस्ट करूँगा सारेयनू कै एव जडे महापॉर्शय जडे प्रम्हातमान है साडे गुरुजी पहामे जिनना मर्जीताटा हे ताहें ओखावे एना दा पलाना शड़ेओ एना दि शरन एना दि चलना दि शरन चलना शड़ेओ क्योंकि क्dock मैं गुरुजी केंदे खी के फेर जाके कई बारी फाल मिलता है इस करके whatever problems, issues, be positive जदो तुसी positive होंगे अध्यता उद्द ही लिखकर जानगे ति परमादमा दी बहुत बहुत मेर है, गुरुजी दी मेर है जो नहीं सामू इथे अपने शरंच लिता है ते इसनाल, I would say thank you to everybody who is listening and I would thank Guru जी का आश्रम जो ए इनिशेटिव लेके सारे संसार विच गुरुजी दी सत्संग ते उनना दी महिमा नू खला रहे ने जै गुरुजी जैसर लेके सामू से जावाभ जैसर लेके सामू जैसर विप जैसर बहुत मैं जावाभ